दोस्तों केर प्रोडक्ट्स की भारी रेंज भले ही मार्केट में आ गई हो जब घर बैठे ही नानी मा के नुस्खों से अपना ध्यान रखा जा सकता है तो क्यों ना किया जाए हमारे आपके किचन में ही ऐसी तमाम चीजे होती हैं जिनके धेर सारे फाइदे होते हैं ऐसी ही एक औश्टी है हल्दी हल्दी फाइदे मंद होती है यह तो आपको पता ही होगा यहां आपको बताने जा रहे हैं कि हल्दी की मदद से आप अपनी स्किन का ध्यान कैसे रख सकते हैं अगर आप मुहासों से परेशान रहते हैं तो हल्दी आपके लिए बेहत मददगार साबित हो सकती ही हल्दी में एंटिसेप किट और एंटी बैक्टिरियल खूविया होती हैं हल्दी को चंदन और नीमगू के रस में मिलाकर फेस पैक बनाए और दस मिनट तक चे हरे पर लगा कर रखें फिर हल्के गर्म पानी से धो दे मुहासो के दाग भी हल्दी 15 मिनट तक चेहरे पर हल्दी का लेप लगाने से कम हो जाते हैं आप 2 टेबल स्पून बेसन में आधा चम्मच हल्दी और 3 चम्मच फ्रेश योगर्ट मिलाकर चेहरे पर लगा सकते हैं सूपने के बाद इसे थंडे पानी से धो दे हल्दी करने का रस और दही मिलाकर आँखों के नीचे लगाने से दाग सकल कम होते हैं इससे जुर्यां भी कम होती हैं उम्र को ढखलने से रोके बढ़ती उम्र आपके चेहरे से ना ज़लके इसके लिए भी हल्दी आपकी सहेली बन सकती है हल्दी को दूध या योगर्ट में मिलाकर चेहरे पर सकुलर मोशन में लगाए और सूपने के लिए छोड़ दे फिर गुंगुने पानी से द्भू दे कम करे जुर्यां चेहरे पर बनी जुर्यां कम करने के लिए हल्दी, चावल के पाउडर, कच्चे दूध और तमातर के रस को मिलाए और 30 मिनट के लिए लगा कर छोड़ दे इसके बाद चेहरा गुंगुने पानी से द्भू ले टैंसे दर नहीं हल्दी और नीमबू का रस मिलाएं और 30 मिनट के लिए चेहरे पर लगा कर छोड़ दे फिर गुंगुने पानी से द्भू दे इसके अलावा थोड़ी से हल्दी को एक चम्मच मिल्क पाउडर, दो चम्मच शेहद और आधी मीमबू के रस में मिलाएं और सूखने तक चेहरे पर लगा कर छोड़ दे इसके बाद धोदे और फर्ट देखे निखरी स्किन के लिए हल्दी और बेसन के फेस पैक को हमेशा से ही स्किन को ग्लो कराने का बहतरीन तरीका माना जाता है चार चम्मच बेसन, आधा चम्मच हल्दी और थोड़ा सा दूड लेकर पेस्ट बनाए इसे कम से कम 20 मिनट के लिए चेहरे पर लगा कर छोड़ दे इसे हफ़ते में कम से कम एक बार जरूर लगाए और पाए निखरी स्किन स्ट्राच मर्ख हटाए एक कटोरी में हल्दी, बेसन, योगर्ट और नीमबू का रस मिलाए और स्ट्राच मार्क्स पर लगाए इसे करीब एक महीने तक फॉलो करें और फर्देखें जले के निशान मिटाए, अक्सर किचन में काम करते वक्त चलने के छोटे मोटे निशान पर जाते हैं ऐसा होने पर घबराए नहीं जलने के निशानों को कम करने के लिए हल्दी को एलो वेरा जेल में मिला कर लगाए फाइदा होगा ओली स्किन को फाइदा हल्दी, संत्रे का रस और चंदन चहरे पर लगाएं सूखने के बाद धो दे खुजली में आराम अगर आपको स्किन के किसी हिस्से पर खुजली हो रही है तो हल्दी से फाइदा मिल सकता है एलोवेरा जेल में हल्दी को मिलाएं और आराम पाएं